ये हमने एक बाउल में one fourth cup milk powder लिया है और अब हम इसमें मलाई ऐड करेंगे और मलाई के साथ हल्का सा दूध भी इसमें ऐड करेंगे। इसको अच्छे से मिक्स करना है, जितनी ज़रूरत लगेगी उसके हिसाब से हम मलाई ऐड करेंगे। इसकी कोई क्वांटिटी फिक्स नहीं है। आज हम बना रहे हैं मलाई चॉप और घर पे जो आसानी से बन जाता है। ये एक बंगाली मिठाई है। इसमें थोड़ा सा दूध और ऐड करेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। यकीन मानिए दोस्तों, ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है और ये मिनटों में तैयार हो जाती है। इसके लिए अब हम ब्रेड स्लाइस लेंगे। इसके किनारे हमने कट कर दिए हैं और इस तरह से हम इसको कट करेंगे। आप इसको ध्यान से देखिए, इस वीडियो को आप बिल्कुल स्किप ना करें और ध्यान से देखेंगे तो आपको ये हमारी रेसिपी बहुत ही पसंद आएगी। ये हमने इसको चार पार्ट में डिवाइड कर दिया। इस तरह सारी ब्रेड को हमने कट कर दिया है। बहुत ही डिलीशियस लगेगी। जब गेस्ट आने वाला तो हो आप ये इस तरह से प्रिपेयर कर सकते हैं। अब हमने एक बाउल लिया, उसमें एक गिलास दूध ऐड करेंगे और इसमें हमने केसर में भिगोया हुआ दूध इसमें ऐड करेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब इसको मीठा करने के लिए हम चीनी का यूज़ नहीं करेंगे, हम इसमें कंडेंस मिल्क ऐड करेंगे। कंडेंस मिल्क आप ऐड करने के बाद एक बार इसको टेस्ट कर लें, अगर आपको कितना चाहिए। हमने ये हाफ कप के अराउंड ऐड किया है, कम ज़्यादा कर सकते हैं। आपको जितना मीठा हाफ कप से थोड़ा सा कम था, आप टेस्ट कर ले। अगर आपको फीका लग रहा है तो आप उसको और ऐड कर सकते हैं। और हम इसमें राजभोग एसेंस ऐड करेंगे जिससे कि इसका अच्छा फ्लेवर आए, अच्छी एक खुशबू आए इसके अंदर। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसको साइड में रख देंगे। जो हमने बेटर, ये अब ये थोड़ा टाइट है मलाई और मिल्क पाउडर वाला, तो जो हमने दूध तैयार किया था Rasmalai वाला, ये हम इसमें ऐड कर देंगे और थोड़ा ऐड करेंगे और इसका इस तरह का एक ये पेस्ट होना चाहिए। देखिए आप इसको ध्यान से, इस तरह का ये पेस्ट होना चाहिए। और अब एक प्लेट लेंगे जिसमें हमें इसको सर्व करना है और ब्रेड स्लाइस लेंगे और इस तरह से इसको लगाएंगे। आप इसको ध्यान से देखिए, इस तरह से इसको लगाना है। हमें ब्रेड को दूध में और किसी में भिगोना नहीं है, डायरेक्ट लगा के इस तरह से इसको प्लेट पे सजाना है। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आ रहा हो तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस तरह से हम अरेंज कर देंगे। आप चाहे जिस तरह से आपको पसंद हो उस तरह से आप इसको अरेंज कर सकते हैं। देखिए इसको खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। आप इसको एक बार ज़रूर से ट्राई करें। और अभी फेस्टिवल सीजन आ रहा है तो आप इसको घर पे एक बार ज़रूर से ट्राई करें और हमें कमेंट करके बताएं कि आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी है। अब इस तरह से पूरा हमने ये सब लगा के इस तरह से इसको अरेंज कर देना। अगर नहीं आता तो छोटे पीस में कट करके आप इसको अरेंज कर सकते हैं। जो हमने मिल्क तैयार किया था अब वो हम इसमें ऐड करेंगे, पर हम एक साथ नहीं, थोड़ा-थोड़ा करेंगे। हमारी मतलब जैसी आपकी प्लेट की शेप उस हिसाब से इसको अरेंज कर सकते हैं। थोड़ा-थोड़ा करके सबके ऊपर डालेंगे ताकि वो अंदर तक इसमें जाए। और इसको अच्छे से डालने के बाद इसको हमें चिल्ड करना है। आप ये मिठाई थोड़ी चिल्ड सर्व करें। अगर आपका दूध भी चिल्ड है और सब चिल्ड है तो आप पाँच से दस मिनट हो तो फ्रीजर में रख दीजिए। अगर गेस्ट आने वाले हो तो पाँच से दस मिनट इसको फ्रीजर में रख दीजिए और फिर सर्व कर दीजिए, तो आपको इसको ज़्यादा चिल्ड भी नहीं करना पड़ेगा। देखिए कितनी बढ़िया लग रही है। इसके अंदर हम बहुत ही कम सामग्री और बिना गैस जलाए हमने ये मिठाई तैयार की है और ये खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। यकीन मानिए दोस्तों, मेरे कहने पर आप इसको एक बार घर पे ज़रूर से ट्राई करें, आपको ये बहुत ही पसंद आएगी। इसको आपको एक साथ इसके ऊपर नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा करके डालना है। अगर आपका ये लिक्विड बच जाए Rasmalai का तो चलेगा, उसको बाद में किस तरह से सर्व करना मैं आपको बताऊंगी। हमने इसको पिस्ता से डेकोरेशन कर दिया है और थोड़े से गुलाब की एक आध पत्ती हमने इसके ऊपर ऐड करी। आप चाहे जिसको, जिस तरह से इसको डेकोरेट कर सकते हैं। देखिए अब हम इसको कैसे सर्व करेंगे। हम एक प्लेट लेंगे और उस प्लेट के अंदर हम एक पीस इसका निकाल के रख देंगे। एक प्लेट में हमें इस तरह का एक पीस निकाल के रखेंगे, ध्यान से रखना है आपको। देखो कितना आसानी से निकल गया है। देखिए कितनी बढ़िया अपनी ये मलाई चॉप वाली रेसिपी बनके तैयार हुई है। मुंह में पानी आ रहा है ना दोस्तों। अब इसके ऊपर जो थोड़ा सा ये अपना मिल्क है वो इस पर ऐड कर देंगे, फ्लेवर मिल्क इसमें ऐड कर देंगे। देखिए माउथ वाटरिंग, मुंह में पानी आ गया ना दोस्तों। तो एक बार आप मेरे कहने पे इसको घर पे ज़रूर से ट्राई करें।